जय हिंद दोस्तों, मैं Manik Nayak आप सबको अपने यूट्यूब चैनल पे welcome करता हूं। आज हम लोग SSC MTS 2023 का सेट नंबर इकतालीस का यहाँ पे डिस्कस करेंगे। टोटल जो एग्जाम हुआ था आपका संतावन शिफ्ट में एग्जाम हुआ था और हम इसके इकतालीस नंबर शिफ्ट को डिस्कस करने वाले। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी स्वतंत्रता संग्राम सेनानी उत्तर प्रदेश राज्य की राज्यपाल बनने वाली पहली महिला थी? तो ये थी कौन सा बोला? राज्यपाल पूछा। राज्यपाल कौन थी? आपके सरोजिनी नायडू, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर सीएम का बात करते तो हमारी हो जाती सुचेता कृपलानी हो जाती, ठीक है। तो अगर बात यहाँ पे राज्यपाल का करा है तो राज्यपाल सरोजिनी नायडू हो जाएंगे, और अगर सीएम का पूछेगा तो आपका सुचेता कृपलानी हो जाएगी। दोनों ही उत्तर प्रदेश की बनी थी। नेक्स्ट है, भारत में बैडमिंटन के लिए शासी निकाय कौन सा है? तो ये हो जाएगा आपका badminton association of India, BAI हो जाएगा। तो शासी निकाय आप बैडमिंटन के लिए बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया हो जाएगा। नेक्स्ट है, फरवरी 2022 में कर्मचारी चयन आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? वह SSC का भी पूछ दिया। एस किशोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएंगे। SSC के अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं आपके? एस किशोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त क्षेत्र के उद्योग का एक उदाहरण है? तो ये हो जाएगा आपका मारुति उद्योग लिमिटेड हो जाएगा। तो निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त क्षेत्र का उद्योग है? तो आपका मारुति उद्योग लिमिटेड। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में चक्रवात के को टाइफून के नाम से कहते हैं? टाइफून कहाँ पे कहते हैं? तो जापान इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो जो साइक्लोन को टाइफून कहते हैं आपका कहाँ पे? जापान में कहते हैं। अगर हम बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया में क्या कहते हैं? ऑस्ट्रेलिया में इसको विली विली कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका Darpan academy of performing arts के संस्थापक और संचालक रह चुके किस प्रसिद्ध भारतीय नर्तकी को 1965 में पद्मश्री मिला था? तो दर्पण एकेडमी का परफॉर्मिंग आर्ट जो स्थापना किए थे मृणालिनी साराभाई, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो Darpan academy of performing art हो जाएगा, मृणालिनी साराभाई इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट याद रखिए, बिरजू, बिरजू महाराज का संबंध किससे है? आप मेरे को कमेंट कीजिएगा। रुक्मणी देवी अरुंडेल, अरुंडेल का संबंध जो हो जाएगा आपका भरतनाट्यम से हो जाएगा। बिरजू महाराज कथक के लिए हो जाएंगे। नेक्स्ट है आपका, डैश के पुत्र और उत्तराधिकारी कुमारगुप्त प्रथम का शासनकाल शांति व्यवस्था और सापेक्षिक निष्क्रियता का काल था। किसके थे? आपका चंद्रगुप्त द्वितीय के पुत्र थे ये। तो कुमारगुप्त कौन थे? या थे आपके चंद्रगुप्त द्वितीय के पुत्र थे, और कुमारगुप्त ने ही आपके नालंदा विश्वविद्यालय का स्थापना करवाया था, याद रखना है, ठीक है। समुद्रगुप्त कौन थे? ये आपका चंद्र, चंद्रगुप्त है, दो द्वितीय काल आते हैं इनको। इन्होंने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। चंद्रगुप्त प्रथम ने आपके महाराजाधिराज की उपाधि धारण की थी, और स्कंदगुप्त ने ये ऐसा कुछ नहीं इनका। नेक्स्ट है, और याद रखिएगा स्कंदगुप्त जो है इनके संबंध में एक है आपका भीतरी पिलर इंस्क्रिप्शन। भीतरी पिलर इंस्क्रिप्शन कैसे आपका चंद्रगुप्त स्कंदगुप्त का हो जाएगा, आपका समुद्रगुप्त का हो जाएगा, आपका इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन हो जाएगा, और चंद्रगुप्त द्वितीय का मेहरौली पिलर हो जाएगा, मेहरौली पिलर इनसे संबंधित है। और चंद्रगुप्त मौर्य का कौन सा है आप मेरे को कमेंट्स में बता सकते हैं।
भारत का संविधान अपने सभी वयस्क नागरिकों को वोट डालने का अधिकार देता है। तो भारत का संविधान अपने सभी वयस्क नागरिकों को वोट डालने का अधिकार देता है, याद रखना है। नेक्स्ट है दुखद कहानी ओथेलो के लेखक कौन है? तो ये हो जाएंगे आपका विलियम शेक्सपियर हो जाएंगे। ओथेलो के लेखक है आपके विलियम शेक्सपियर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी द्वारा प्रदत्त किए जाने वाले सूक्ष्म पोषक तत्व का एक उदाहरण है? तो आयरन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सूक्ष्म पोषक तत्व जो है आयरन हो जाएगा। याद रखना है, थोड़ा सा मैं बता दूं कि एक तो है माइक्रो न्यूट्रिएंट, माइक्रो हो जाएगा, एक मैक्रो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखना है जो एन पी के आपका मैक्रो न्यूट्रिएंट्स में आता है और माइक्रो में आपका ये सब आयरन हो गया, ये सब आ जाएगा, आयरन आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको याद रखना है। नेक्स्ट है खेलों के संबंध में नाडा का फुल फॉर्म क्या होता है? तो नाडा का हो जाएगा आपका नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी हो जाएगा। नाडा का फुल फॉर्म क्या है? नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी हो, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा आरबीआई द्वारा उपयोग किया जाने वाला एक मौद्रिक नीति साधन है? तो मौद्रिक नीति जो आपका मॉनेटरी पॉलिसी जो आपका जो है आपका साधन है वो आपका है आपका बैंक रेट है। बैंक रेट हो गया आपका, सीआरआर हो गया, एसएलआर हो गया, ये सब आपका क्या है? आपका मॉनेटरी पॉलिसी टर्म्स है। नेक्स्ट है पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट का मिलन स्थल क्या कहलाता है? तो पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट के मिलन स्थल को कहते हैं नीलगिरी पहाड़ी। नीलगिरी पहाड़ी पे पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट आके मिल जाती है। अब यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पे बनते हैं। पहला देखिए, पहला बनेगा पश्चिमी पश्चिमी घाट को और क्या कहते हैं? तो पश्चिमी घाट को सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो ये आपका कौन है? अन्नाईमुड़ी है, ठीक है। पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी अन्नाईमुड़ी है, जो कि साउथ इंडिया के सबसे ऊंची श्रेणी में आता है। बात करते हैं पूर्वी घाट। पूर्वी घाट जो है आपका, इसको कोरमंडल तट के नाम से जानते हैं और यहाँ पे जो है आपके इसकी जो सबसे ऊंची चोटी आपकी कौन है? महेंद्रगिरी है, याद रखना है। एक बात और याद रखना है कि महेंद्र जो नाल नीलगिरी पहाड़ी है, इसकी सबसे ऊंची चोटी का नाम है आपका कौन सा, कौन सा हो जाएगा? दोदा बेटा हो जाएगा, दोदा बेटा। इलायची की पहाड़ी कहाँ पे? तो आपका केरला और तमिलनाडु के बीच में आता है, कार्डमम की पहाड़ी इसको कहते हैं, सबसे लास्ट पहाड़ी है। नल्लामल्ला आपका आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश में हो जाएगा, सेवराई आपका तमिलनाडु में हो जाएगा। नेक्स्ट है भारत की सीमा पश्चिमी बंगाल, पश्चिम बंगाल के पूर्व से निम्नलिखित में से किस देश से लगती है? तो बांग्लादेश से लगता है। तो पश्चिमी बंगाल, पश्चिम बंगाल के पूर्व में जो पूर्व में निम्नलिखित में से किसे, किसी देश से लगती है? तो बांग्लादेश से इसका करेक्ट आंसर होगा। और जो हमारा भारत का सबसे ज़्यादा जो बांग्लादेश के साथ ही आपका बॉर्डर लगता है, चार हज़ार छियानवे किलोमीटर लगता है। नेक्स्ट है वर्ष पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने किस सुल्तान को पराजित किया था? तो इब्राहिम लोदी को समाप्त किया था। तो पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत में बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था। याद रखना है इनमें से कुछ कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स की जो पानीपत की जो लड़ाई हुई थी, तीन लड़ाई हुई थी। पहले लड़ाई में आपके जो बाबर ने किसको हराया था? इब्राहिम लोदी को हराया था। दूसरा जो युद्ध हुआ था आपका अकबर और हेमू के बीच में हुआ था, जिसमें अकबर ने हेमचंद्र विक्रमादित्य को हराया था। तीसरा जो हुआ था आपका अफगान और मराठाओं के बीच में था, जिसमें अफगान की तरफ से अहमद शाह अब्दाली आए थे और किसको हराए थे? मराठाओं को हराए थे। तो ये तीन आपको युद्ध आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका डैश में स्थित यानी महाबलीपुरम में स्थित जो है आपका गणेश रथ मंदिर सबसे बेहतरीन एकात्मक मंदिरों में से एक होता है। तो महाबलीपुरम में जो स्थित है आपका गणेश रथ मंदिर वह बेहतरीन एकात्मक जो आपका मंदिरों का एक शैली है। नेक्स्ट है बदरुद्दीन तैयबजी जो है सन अठारह सौ सत्तासी में अध्यक्ष के रूप में कांग्रेस के संबोधित किए थे। तो बदरुद्दीन तैयबजी जो आपका पहले मुस्लिम थे जिन्होंने आपके कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। तो पहले मुस्लिम पूछता है कि पहले मुस्लिम कौन थे जिसने जिन्होंने आईएनसी की अध्यक्षता की थी, तो आपके बदरुद्दीन तैयबजी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कब किए थे? अठारह सौ सत्तासी में किए थे। नेक्स्ट है अली अकबर खां का संबंध किसमें से किससे है? तो आपका सरोद से हो जाएंगे। अली अकबर खां का संबंध जो है सरोद वादन से हो जाएगा। सरोद के लिए और कौन फेमस है? अमजद अली खां भी हो जाएंगे। शहनाई के लिए बिस्मिल्लाह खां, सितार के लिए पंडित हरिप्रसाद चौरसिया हो जाएंगे। सॉरी हरिप्रसाद चौरसिया जो आपका बांसुरी के लिए है, और सितार के लिए शिव, शिव रविशंकर है। सितार के लिए रविशंकर, तबला के लिए जाकिर हुसैन और अल्लाह रखा है। नेक्स्ट है कौन सा मंत्रालय डीप ओशन मिशन से संबंधित है? तो डीप ओशन मिशन से संबंधित आपके पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो कौन सा मंत्रालय आपका डीप ओशन मिशन से जुड़ा हुआ है? तो हो जाएगा पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। होलिका दहन का त्यौहार जो आपका बुराई पर अच्छाई की जीत के रूप का प्रतीक है। तो होलिका दहन का त्यौहार जो आपका अधिकतर त्यौहार जो है हिंदू धर्म में बुराई पर अच्छाई की, यानी सभी जो धर्म का जो आपका त्यौहार का जो प्रतीक होता है वो आपका बुराई पर अच्छाई की जीत होती है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय साक्षरता मिशन जो आपका L L N L M का गठन जो है सन उन्नीस सौ अट्ठासी में किया गया था। तो याद रखना है कि जो आपका राष्ट्रीय नेशनल लिटरेसी मिशन यानी राष्ट्रीय साक्षरता मिशन का जो आपका गठन उन्नीस सौ अट्ठासी में किया गया था। नेक्स्ट है किस भारतीय मंत्रालय ने कृषि कानून नियम निरसन विधेयक फार्म लॉ रिपील बिल दो हज़ार इक्कीस पेश किया था? यह किया था आपका कृषि और किसान मंत्रालय ने किया था। किसान कल्याण मंत्रालय ने आपके तीन लॉ को जो रिपील रिपील करने वाला जो कानून था ये थे कृषि विज्ञान मंत्रालय ने लाया था। नेक्स्ट है निम्नलिखित में कौन सा खनिज थायराइड हार्मोन थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए अनिवार्य है? तो आपका आयोडीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको पता ही होगा कि थायरॉक्सिन जो किसके लिए आपका यहाँ पे ग्वाइटर में के लिए हेल्प करता है और ये आयोडीन हो जाएगा। आयोडीन थायरॉक्सिन आयोडीन का संबंध होता है। नेक्स्ट है लिटमस विलयन जब ना हो तो अम्लीय होता है। लिटमस विलयन जब ना हो तो अम्लीय होता है और ना ही क्षारीय होता है, तब यह क्या कैसा होता है? तो आपका बैंगनी कलर का दिखता है। तो लिटमस विलयन जो होता है जब ना तो अम्लीय होता है ना ही आपका क्षारीय होता है, तो कैसा रंग का होता है? तो बैंगनी कलर का होता है, आपको याद रखना है। तो लास्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे कि डैश की मुद्राएं चिदम्बरम मंदिर के गोपुरम पर चित्रित किया गया है। भारतनाट्यम की मुद्राएं को मुद्राओं को चिदम्बरम के गोपुरम पर चित्रित किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे याद रखना है कि जो भारतनाट्यम डांस है जो तमिलनाडु का है डांस है, तो उसकी मुद्राओं को चिदम्बरम मंदिर के गोपुरम पर चित्रित किया गया है, याद रखना है। ठीक है, ये भारतनाट्यम किसके है? तमिलनाडु का हो जाएगा। मोहिनीअट्टम केरल का हो जाएगा। कथक आपका यूपी का हो जाएगा और कथकली आपका केरल का हो जाएगा। तो ये सब चीज़ आपको याद रखना पड़ेगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक तब तक के लिए क्या करना है, TELEGRAM CHANNEL का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। At the rate mock test G K G S आप सर्च कीजिएगा, आपको आ जाएगा चैनल। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।